नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त आराध्य, और आज मैं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त जॉब लेकर आया हूं। और ये जॉब कोई छोटी मोटी कंपनी की तरफ से नहीं है, ये आ रही है Ecommerce वेबसाइट्स जैसी मीशो, Flipkart, Amazon की तरफ से, जहां आपका काम बहुत ही आसान है। आपको सिंपल प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी चेक करनी है ताकि वो प्रोडक्ट कंप्लीटली सोल्ड आउट ना रहे। ये काम आपको घर बैठे की करना रहेगा। तो अगर आप टेंथ पास हैं या उसके ऊपर वाले लोग हैं और आपको लोकल लैंग्वेज आती है तो बिंदास यहां अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको डायरेक्ट कंपनी की वेबसाइट पे ही ले चल के पूरी डिटेल्स देता हूं।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to Naukri finders. दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त तगड़ी जॉब अपडेट लेके आया हूँ। ये जॉब अपडेट खास अपने चैनल पे आई है और कहीं आपको दिखेगी नहीं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, कंपनी बहुत ही ज्यादा जेन्युइन है, जहां पे अगर आप दसवीं पास एंड उसके ऊपर के लोग हो तो बिंदास आप यहाँ घर बैठे आप हजार से बारह सौ रुपए आप ऐसे ही कमा सकते हो। बिल्कुल ये पार्ट टाइम फुल टाइम जैसे भी आपके लिए पॉसिबल है उस टाइप की ये जॉब रहने वाली है। हंड्रेड परसेंट जेन्युइन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ये जो जॉब आ रही है वो आ रही है इंटर्नशाला से, ठीक है। तो इंटर्नशाला पे ये कंपनी लिस्टेड हुई है, जहां पे आपको बहुत ही सिंपल काम करना है। आपका काम रहने वाला है content and e commerce management associate का। ये बिल्कुल फ्रेशर्स के लिए जॉब है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जॉब अभी अभी पोस्ट हुई है, आप देख सकते हैं दोस्तों। एंड यहाँ पे आपकी सैलरी आप देख सकते हैं मोटा मोटी तीन लाख के आसपास रहने वाली है। उसके बाद मैं एक चीज बता दूं दोस्तों कि आपको यहाँ पे ऑलरेडी छह लोग हायर हो चुके हैं। एंड ये जो वैकेंसी है दोस्तों आप सभी लोगों के लिए है, क्योंकि काम बहुत ही ज्यादा इजी रहने वाला है। अब आपका काम क्या रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको कंपनी का इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। जो कंपनी यहाँ पे हायर कर रही है उसका नाम है लिक्स mention consultancy T L M जिसको बोला जाता है। अब आप बोलोगे ये कौन सी कंपनी, इसका कभी नाम नहीं सुना। दोस्तों ये तेरह साल से मार्केट में है। इनका काम ये है कि ये कंपनी हेल्प करती है ब्रांड को to grow their digital presence. They offer social media marketing, फिर होता है brand website management, digital marketing services, influencer marketing, ये सारी चीजें जो है ये कंपनी ऑफर करती है। अब दोस्तों ये जो कंपनी है बिल्कुल इंडियन है, मुंबई बेस्ड यहाँ पे इनका ऑफिस है। एंड दूसरी बात दोस्तों बता दूं कि तो जो बड़ी बड़ी कंपनीज रहती है दोस्तों वो क्या करती है, थर्ड पार्टी को हायर करती है कि अपने कंपनीज में जो जो फ्रीलांसिंग काम कर सकते हैं, छोटे मोटे काम करने के लिए वो थर्ड पार्टी को यहाँ पे हायर करती है। अब दोस्तों Amazon हो गया, Flipkart जैसी कंपनी हो गई, और भी आप Ecommerce जो जैसे कंपनी हो जाती है जैसे मिंत्रा, मीशो वगैरह, तो ये क्या करती है अपने वेबसाइट पर अलग अलग प्रोडक्ट्स रहते हैं। अब ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे वेंडर्स के अलग अलग प्रोडक्ट्स रहेंगे, है ना, बहुत सारे ब्रांड्स रहेंगे इनके पास। अब कैसा कुछ प्रोडक्ट्स आउट ऑफ स्टॉक होते तो वो कैसे पता चलेगा, तो उस पर ध्यान रखने का काम रहने वाला आपका।
तो दोस्तों एक पर्टिकुलर क्लाइंट या फिर पर्टिकुलर ब्रांड आपको दिया जाएगा, उसके प्रोडक्ट्स जो है अगर वो कभी आउट ऑफ स्टॉक है या फिर उसके रिव्यूज देखने हैं, कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर वो प्रोडक्ट चल नहीं रही है अपने वेबसाइट पे, उसको हटाने का काम या फिर ऐड करने का काम आपका रहने वाला है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे इन्होंने क्लियर कट बताया हुआ है कि एग्जैक्ट क्या रोल रोल रहने वाला है। अब आपको जो है रिलेशनशिप जो है वो मर्चेंडाइजर के साथ ऑब्वियसली मेंटेन करके रखना पड़ेगा, क्लाइंट के साथ एंड वेंडर्स के साथ भी मेंटेन करके रखना पड़ेगा, क्योंकि कैसा है कि बहुत से जो सेलर्स है वो यहाँ पे Amazon या फिर आपका हो गया Flipkart के प्लेटफॉर्म पे आते हैं जहाँ पे आ, अपना प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं। अब वो उनका प्रोडक्ट सोल्ड आउट हो जाता है कभी कभार, या फिर न, लोगों को पसंद आ जाता है, बहुत ही एक्सेस में आ, माल खत्म हो जाता है, तो फिर क्या करते हैं कि आपको बताना रहता है कि आपका माल खत्म हो गया है और आपको यहाँ पे ऑर्डर मतलब और यहाँ पे ऑब्वियसली लिस्ट करना रहेगा। प्रोडक्ट मैनेजमेंट बताया कि analysing brand performance in various outlets, फिर उसमें जो है आउटलेट मतलब ऑब्वियसली वेरियस उसमें वेबसाइट्स में अपने Flipkart का हो गया, Amazon का हो गया। फिर assist in product catalogue management include new product, देखिए यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट ऐड करने के लिए या फिर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट जो है उसको अपडेट करने के लिए। कभी कभार ऐसा रहता है कि दोस्तों आपको प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन आधा रहता है, प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज इन्फॉर्मेशन ही नहीं दी है, इमेजेस नहीं डाले, प्राइजेस नहीं डाले, वो आपको यहाँ पे देखना रहता है। पर्टिकुलर शैम्पू है, अब शैम्पू के फायदे डाले नहीं है, अब शैम्पू का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया नहीं है, क्या मैन्युफैक्चरिंग गारंटी है, क्या वारंटी है, कब तक चलेगा, एक्सपायरी डेट, ये सारी चीज़ें आपने डाली है या नहीं डाली है वो यहाँ पे देखना पड़ेगा। मतलब जो कि सेलर्स है उनकी साइड से ये चीज़ें डाली है नहीं डाली है। अब ऑर्डर फुलफिलमेंट, अगर ऑर्डर जो है टाइमली ऑर्डर निकल जाता है तो आपको वो देखना रहेगा। एंश्योर डेडलाइन मतलब कुछ सेफ्टी स्टॉक वगैरह रखना रहेगा, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। Monitor and analyse the performance of digital marketing activities, वो आपको देखना रहेगा। Google analytics, social media analytics, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखनी रहेगी। काम बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, वैकेंसी अभी अभी आई हुई है तो जितना जल्दी हो सके अप्लाई कर देना। अप्लाई करने की स्टेप बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आपको जस्ट यहाँ पे अप्लाई now के ऊपर क्लिक करना रहता है, अपनी डिटेल्स डालनी रहती है और ऑब्वियसली जिसने साइन अप नहीं किया वो साइन अप करेगा और अपनी डिटेल्स डालेगा और रिज्यूम सबमिट करेगा। That's it दोस्तों। उनकी तरफ से आपको कॉल आ जाता है फॉर this कि आप सच में इंटरेस्टेड हो क्या। एक छोटा सा एच आर का कॉल रहेगा जहां पे आपकी सारी कम्युनिकेशन स्किल्स और इंटरेस्ट पर्टिकुलर जॉब के लिए पूछा जाएगा और फिर उसके लिए आगे की स्टेप बताई जाएगी कि क्या राउंड्स रहने वाले हैं। अब दूसरी जॉब जो है आप आपके लिए जो है वो रहने वाली है social media एड्स एनालिस्ट। अब कंपनी जो है दोस्तों यहाँ पे क्या करती है कि पेड कैंपेन्स वगैरह है वो आपको बनाने रहते हैं। जिसको भी social media मार्केटिंग में इंटरेस्ट है उनके लिए मैं ये जॉब लेके आया हूँ, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि यार ऐसी जॉब बताओ जहाँ पे मैं घर बैठे मोबाइल फ़ोन से social media को यूज़ करते हुए ये जॉब काम कर सकूँ, क्योंकि मेरे को social media का बहुत ज़्यादा आदत है यूज़ करने की। तो दोस्तों जैसे जिसको भी लिंक्डइन हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर, इंस्टाग्राम वगैरह में थोड़ा सा इंटरेस्ट है तो उनके लिए खास जॉब है। अब ये नई नई कंपनी आई हुई है जहाँ पे अपना प्रमोशन करना चाहती है, तो आपको उनके लिए पोस्ट बना के देना रहता है, रील्स बना के देता है और एडिट वगैरह करके देना रहता है और वो उनको सबमिट करना रहता है या फिर उनके चैनल पे अपडेट करना रहता है। तो कुछ इस टाइप की ये जॉब रहने वाली है। अब तीसरी जॉब दोस्तों, बहुत से लोग जो है अपने पास वीडियो एडिटर्स है। अब दोस्तों बहुत से लोगों का कहना रहता है कि मेरे को video editing वगैरह में शौक है, मेरे को फोटो फोटोशॉप वगैरह में शौक है। तो दोस्तों आपके लिए सारे गामा जो कंपनी है, आप बोल सकते हो ये जो कंपनी है वो है अपने आर पी संजीव गोयनका की। तो उनकी तरफ से ये वैकेंसी आई हुई है जहाँ पे आपको जो ऑब्वियसली यहाँ पे इनका बहुत बड़ा चैनल वगैरह है, यूट्यूब चैनल है, टीवी वगैरह में भी आप उनके सॉन्ग सुने सुनते होंगे सारेगामा म्यूजिक करके, है ना। तो उनके लिए आपको एडिटिंग करके देनी है, छोटे छोटे वीडियोस हो गया या फिर रील्स हो गया उनके सॉन्ग्स की। तो उसके लिए आपको यहाँ पे कुछ स्किल्स बताइए, एडोब आफ्टर इफेक्ट्स आना चाहिए, एडोब क्रिएटिव सूट, तो एडोब के जो भी आपको फोटोशॉप वगैरह आता है, प्रीमियर प्रो वगैरह, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इन्होंने बताई है, आप कमा सकते हैं आराम से बीस पच्चीस हज़ार रुपये महीने के। तो ये एक जॉब थी दोस्तों, तीन वैकेंसी तीन अलग अलग फील्ड के लिए, जो भी आप इंटरेस्टेड है वहां पे अप्लाई कर सकते हैं। ऑल the very best. कुछ भी क्वेरीज डाउट्स रहते रिगार्डिंग एनीथिंग तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। टिल then मिलते हैं किसी नए वीडियो में।